साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 19 March 2024 India current affairs का। इस सेशन के अंदर साथियों जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं India current affairs के, वो मैं आपके साथ साझा करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं उस पर भी जानकारी साझा करूंगा। मेरा प्रयास रहेगा साथियों कि कम समय में मैं आपको क्वालिटी कंटेंट दे पाऊँ। यह प्रयास आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। और इस सेशन के बारे में साथियों आपके जो सुझाव मिले हैं वो हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपको कोई भी सुझाव देना है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। साथियों आपकी सुविधा के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में pdf का लिंक होगा, वहां से आप आसानी से pdf डाउनलोड कर पाएंगे। तो शुरुआत करेंगे साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में भारत की नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड ने किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है? इंपॉर्टेंट साथियों ये क्वेश्चन है रहने वाला है। आपसे पूछा है कि हाल ही में भारत की नुमालीगढ़ जो रिफाइनरी है साथियों उसके द्वारा किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा साथियों बांग्लादेश के अंदर है जो इसका उद्घाटन किया गया है। कहां पर? बांग्लादेश के अंदर साथियों इसका उद्घाटन किया गया है। बांग्लादेश के अंदर साथियों ढाका में है जो इसका उद्घाटन किया गया है। ये दोनों चीजें अपने को याद रखनी है। और वहां पर साथियों इसका उद्घाटन है जो किसके द्वारा किया गया? तो साथियों वहां पर जो भारतीय उच्चायुक्त हैं कौन है? प्रणय कुमार जी, प्रणय वर्मा साथियों वहां पर वर्तमान के अंदर उच्चायुक्त हैं, उनके द्वारा साथियों इसका उद्घाटन है जो किया गया है। ये चीजें अपने को याद रखनी है। यानी भारत की नुमालीगढ़ जो रिफाइनरी है साथियों लिमिटेड, उसके द्वारा किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया गया? तो आपका आंसर होना चाहिए बांग्लादेश के अंदर है। और बांग्लादेश के अंदर पूछे कहां पर, तो ढाका। और उसका उद्घाटन किसने किया साथियों? भारतीय उच्चायुक्त कौन है? प्रणय वर्मा जी के द्वारा साथियों इसका उद्घाटन है जो किया गया है, अपने लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन साथियों आपसे पूछा है, पांडुला गट्टा किस राज्य में स्थित है जिसे हाल ही के अंदर भू विरासत स्थल के रूप में मान्यता है जो दी गई है? आपसे पूछा है पांडुला गुट्टा किस राज्य में स्थित है जिसे हाल ही के अंदर साथियों भू विरासत स्थल के रूप में मान्यता दी है? तो साथियों ये स्थल कहां पर है? तेलंगाना के अंदर है। कहां पर है? तो आपका आंसर हो जाएगा साथियों तेलंगाना के अंदर ये रहेगा। कहां पर? तेलंगाना के अंदर साथियों रहेगा। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार साथियों इसको है जो मान्यता है जो दी गई है। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि इसको मान्यता है जो किसके द्वारा दी गई है, तो वो रहेगा साथियों भारतीय भू भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है उसके द्वारा है तो साथियों इसको भू विरासत स्थल के रूप में मान्यता दी है। और तेलंगाना का साथियों ये पहला भू विरासत स्थल बनने जा रहा है। ये साथियों तेलंगाना के जयशंकर भूपा भूपालपल्ली जिले में है। और ये साथियों प्रसिद्ध क्यों है? तो साथियों ये पूरा पाषाणिक गुफाओं के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए इसको साथियों भू विरासत स्थल का दर्जा है जो दिया गया है, अपने लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हाल ही में द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देने के लिए किस देश के विदेश मंत्री सर्गेई एलेनिक भारत की यात्रा पर आए हुए हैं? ये साथियों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए रहने वाला है कि जो पीछे साथियों एक यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हुआ था जो हाल ही के अंदर उसको रद्द कर दिया गया है, परंतु उसके अंदर साथियों इस प्रकार का क्वेश्चन है जो पूछा गया था। आपसे पूछा है कि द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देने के लिए हाल ही के अंदर किस देश के विदेश मंत्री कौन है? सर्गेई एलेनिक है जो भारत की यात्रा पर आए थे। तो आंसर हो जाएगा साथियों कहाँ के हैं? बेलारूस के। कहाँ के? तो आपका आंसर हो जाएगा साथियों बेलारूस के ये मंत्री हैं, विदेश मंत्री, ये अपने भारत में आए हुए थे। और साथियों दोनों देशों के बीच है जो द्विपक्षीय जो संबंध है उनको मजबूत करना है जो इसका जो ये यात्रा थी इसका प्रमुख उद्देश्य था। इन्होंने साथियों अपने जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर प्रसाद जी, एस जयशंकर प्रसाद जी जो अपने विदेश मंत्री हैं उनसे भी साथियों है जो मुलाकातें की है, तो इंपॉर्टेंट रहने वाला है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में किस राज्य में, हाल ही के अंदर किस राज्य के अंदर मिशन पॉम ऑयल तेल के तहत पहली ऑयल पंप प्रोसेसिंग मिल का उद्घाटन है जो किया गया? तो आंसर रहेगा साथियों अरुणाचल प्रदेश के अंदर किया गया है। कहां पर किया गया है? हाल ही में किस राज्य में मिशन पाम ऑयल तेल के तहत पहली ऑयल पंप प्रोसेसिंग मिल का उद्घाटन है जो किया गया? तो आंसर हो जाएगा साथियों अरुणाचल प्रदेश के अंदर किया गया। मिशन पाम ऑयल के तहत अरुणाचल प्रदेश में देश का पहला ऑयल पाम प्रोसेसिंग सेंटर है जो शुरू हो गया है। देश की बड़ी ऑयल पाम कंपनियों में से एक three A F oil palm ने इसकी स्थापना है की है। यह संयंत्र अरुणाचल प्रदेश की दिबांग घाटी में रोइंग में स्थापित किया गया है। अगर साथियों आपसे डीप भी पूछेगा तो यहाँ से पूछ सकता है कि कहाँ पर इसको स्थापित किया गया है, तो अपने लिए ये चीज इंपॉर्टेंट है रहने वाली है। इस संयंत्र को अरुणाचल प्रदेश की साथियों दिबांग घाटी में रोइंग है वहां पर इसको स्थापित किया गया है और कंपनी भी बताया गया है three A F oil palm ने इसकी स्थापना है जो की है। ये चीजें अपने लिए इंपॉर्टेंट है रहने वाली है। आपकी सुविधा के लिए साथियों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में pdf का लिंक होगा, आप आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया साथियों वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 का खिताब है जो किसने जीता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन साथियों कर लेना, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में साथियों आपसे यहां से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। आपसे पूछा है कि वुमेन्स प्रीमियर लीग 2024 का खिताब है जो किसने जीता है, तो आंसर हो जाएगा साथियों रॉयल चैलेंजर्स से बेंगलोर, यानी आरसीबी के द्वारा साथियों ये खिताब जीत लिया गया। ये कौन सा सीजन था? तो साथियों ये इसका दूसरा सीजन था। कौन सा सीजन था इसका? दूसरा सीजन था। पहले सीजन की विजेता कौन है वो आपको पता होना चाहिए, मुंबई इंडियंस साथियों इसकी विजेता है प्रथम में सेशन सीजन की। अब अपने इस पर बात करें तो साथियों जो फाइनल मुकाबला था वो बेंगलोर और दिल्ली के बीच में खेला गया था, जिसमें साथियों बेंगलोर ने दिल्ली को आठ विकेट से हरा दिया। कितने? आठ विकेट से फाइनल मुकाबले में हरा दिया। और फाइनल मुकाबला कहां पर खेला गया था? तो साथियों अरुण जेटली स्टेडियम नई दिल्ली के अंदर खेला गया था। और इसके अंदर साथियों प्लेयर ऑफ द मैच आपसे पूछा जा सकता है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट पर अपने बात करें तो साथियों दीप्ति शर्मा है। कौन है? दीप्ति शर्मा साथियों इसके अंदर प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रही। ये साथियों कौन सी टीम से संबंधित है? तो यूपी वॉरियर्स जो टीम है उससे ये संबंधित है। और इन्होंने साथियों पीछे जो एक मैच था उसके अंदर हैट्रिक भी ली थी। और साथियों किसी भी लीग के अंदर हैट्रिक लेने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी थी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, अपने को याद रखनी है। यानी player of the tournament Deepti Sharma रही, ये यूपी वॉरियर्स की ओर से खेलती है। इसके अलावा साथियों प्लेयर ऑफ द मैच इसके अंदर शोफिन रही जो आरसीबी की है। और साथियों ऑरेंज कैप है जो एलिस को मिली है और पर्पल कैप साथियों श्रेयंका पाटिल है उसको मिली है। पर्पल कैप मिली है श्रेयंका पाटिल, ये भी आरसीबी की है साथियों। इसने करीब उन्नीस विकेट हैं जो लिए हैं। एलिसा पेरी साथियों, एलिसा पेरी जिन्हें ऑरेंज कैप मिली है, इन्होंने तीन सौ सैंतालीस रन बनाए हैं। कितने? तीन सौ सैंतालीस रन एलिसा पेरी ने बनाए हैं। ये भी आरसीबी की है। और साथियों जो पर्पल कैप होती है वो सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले को मिलती है, वो है श्रेयंका पाटिल, ये भी आरसीबी के हैं, इन्होंने उन्नीस विकेट लिए हैं। इसके अलावा साथियों श्रेयंका जो पाटिल है इसको साथियों जो यंगेस्ट स्टार होता है यानी राइजिंग स्टार है, यंगेस्ट अचीवर्स का जो अवार्ड है वो भी साथियों किसको मिला है? श्रेयंका पाटिल को मिला है। ये चीजें अपने लिए इंपॉर्टेंट है रहने वाली है। कितनी टीमें थी इसके अंदर? पांच टीमें थी, ये भी अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि किस देश ने ज्वालामुखी फटने के बाद आपातकाल की घोषणा है जो कर दी है। आपसे पूछा है कि हाल ही के अंदर किस देश के द्वारा ज्वालामुखी फटने के बाद आपातकाल की घोषणा की गई, तो आंसर हो जाएगा साथियों आइसलैंड के अंदर है जो ज्वालामुखी विस्फोट होने के बाद वहां पर क्या लगा दिया गया साथियों, आपातकाल की घोषणा है की गई है। आइसलैंड के रेकजन्स प्रायद्वीप में ज्वालामुखी फटने के बाद आपातकाल की घोषणा है जो कर दी गई है। यानी आइसलैंड के अंदर साथियों रेकजेंस जो प्रायद्वीप है उसके अंदर साथियों ज्वालामुखी का विस्फोट हो गया और उसके बाद है जो आपातकाल की घोषणा कर दी गई है। हाल ही में भारतीय नौसेना भवन का उद्घाटन है जो किसने किया है? आपसे पूछा है कि भारतीय नौसेना का जो साथियों नवनिर्मित भवन है उसका उद्घाटन किसने किया, तो आंसर हो जाएगा साथियों रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया। किसके द्वारा साथियों? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा इसका उद्घाटन है जो किया गया। कहाँ साथियों? नई दिल्ली के अंदर जो नवनिर्मित भवन है उसका उद्घाटन रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा साथियों पंद्रह मार्च को है जो किया गया था। कब किया गया था? पंद्रह मार्च को इसका उद्घाटन है जो किया गया था।
अगले क्वेश्चन पर बात करें साथियों, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में चर्चा में डेमोक्रेसी रिपोर्ट 2024 है जो किसने जारी की है। साथियों हाल ही के अंदर एक रिपोर्ट आई है, उसका नाम है डेमोक्रेसी रिपोर्ट, और साथियों वो चर्चा में है और इसको किसने जारी किया है इस पर भी अपने बात करेंगे। तो साथियों सबसे पहले क्वेश्चन बनेगा कि ये चर्चा में है तो इसको जारी करने वाली संस्था कौन है, तो आंसर हो जाएगा साथियों आपका we dam institute है। उसके द्वारा साथियों जो डेमोक्रेसी रिपोर्ट है वो हर साल जारी की जाती है। इसमें साथियों होता है क्या कि जो वैश्विक लोकतांत्रिक परिवर्तन होता है उसका खुलासा होता है। और साथियों जो we dam institute है इसकी स्थापना है तो 2014 के अंदर स्वीडन में की गई थी और उसका मुख्यालय भी साथियों कहां पर रहेगा, स्वीडन के अंदर रहेगा। स्वीडन के वैज्ञानिक स्टाफन लिडबर्ग के द्वारा साथियों इसकी स्थापना है जो की गई थी। और भारत की स्थिति के बारे में इसने बताया कि भारत की स्थिति है जो इस रिपोर्ट के आधार पर दयनीय है। ये चीजें थोड़ी अपने को ध्यान रखनी है। निर्वाचन आयोग ने किसे राष्ट्रीय दिव्यांग आइकन घोषित किया है, तो आंसर हो जाएगा साथियों शीतल देवी जी को। निर्वाचन आयोग के द्वारा राष्ट्रीय दिव्यांग आइकॉन किसे घोषित किया गया है, शीतल देवी को घोषित किया है। निर्वाचन आयोग ने दिव्यांग तीरंदाज और अर्जुन पुरस्कार विजेता साथियों हाल ही के अंदर ये अर्जुन पुरस्कार से जीती थी, शीतल देवी को राष्ट्रीय दिव्यांग आइकन घोषित है जो किया गया है। ये चीजें इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और साथियों शीतल देवी से संबंधित अभी तक कोई Current affairs का क्वेश्चन बना नहीं है। आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में कम से कम दो नंबर देके जाने वाला ये क्वेश्चन रहेगा। भारत सेल्स के बीच कौन सा युद्ध अभ्यास शुरू हुआ, तो लमिदित्य साथियों 2024 है जो भारत और सेल्स के बीच युद्ध अभ्यास है जो शुरू हुआ है। ये साथियों 10 दिवसीय अभ्यास होता है। कितना? 10 दिवसीय साथियों ये अभ्यास होता है। इसका शुरुआत साथियों 18 मार्च से हो चुकी है और ये साथियों कब तक चलेगा, तो ये 27 मार्च तक चलेगा। और इसकी शुरुआत साथियों 2001 के अंदर इस युद्ध अभ्यास की शुरुआत हुई थी। ये चीजें अपने को याद रखनी है। जम्मू कश्मीर में पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण बढ़ाकर कितना कर दिया गया, तो साथियों 8% है जो कर दिया गया। और इसकी घोषणा साथियों वहां के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा जी के द्वारा की गई थी। अगला, अब साथियों अपने जो कल Current affairs पढ़ा था उसका रिवीजन करते हैं। कल हमने पढ़ा था कि हाल ही में किसे प्रतिष्ठित पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया, रतन टाटा। वर्ष की उत्कृष्ट महिला मीडिया पर्सन के लिए चमेली देव जैन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया, तो आंसर है ग्रीष्मा ठाकुर व रितिका चोपड़ा। हाल में किस देश ने अपना पहला ड्रैगन फायर लॉन्च किया है, तो आंसर है ब्रिटेन। हाल ही में किसने दुनिया का सबसे ताकतवर रॉकेट स्टारशिप लॉन्च किया, तो आंसर है स्पेस एक्स। प्रसार भारती के नए अध्यक्ष कौन बने हैं, तो नवनीत कुमार सहगल बने हैं। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भारत की पहली लिक्विड नाइट्रोजन गैस संचालित बस लॉन्च की है, तो आंसर रहेगा महाराष्ट्र।
अगला क्वेश्चन था, पूर्व नौसेना अध्यक्ष एडमिरल लक्ष्मी नारायण रामदास का निधन हो गया, इनको कौन से वर्ष के लिए शांति रोमन मैसेज पुरस्कार दिया गया था? तो 2004 में। मैक्स इंडिया की सहायक company Antara assistant care service limited ने वरिष्ठ नागरिकों की देखभाल हेतु किसके साथ समझौता किया है? आईआईटी दिल्ली के साथ। हाल ही में छठे क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड्स के अंदर सर्वश्रेष्ठ फिल्म साथियों बारहवीं फेल को। हाल ही में किस देश ने टिकटॉक पर बैन लगा दिया? तो आंसर है अमेरिका। शार्क के शरीर के अंगों के अवैध व्यापार में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो आंसर रहेगा तमिलनाडु शीर्ष पर है। सऊदी अरब ग्रांड प्री किसने जीता? मैक्स वेरस्टेपन के द्वारा साथियों ये जीता गया था। तो साथियों इस सेशन के अंदर जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन रहे थे India current affairs के, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। आपकी सुविधा के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथियों pdf का लिंक होगा। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।